Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज का हमारा maths का क्वेश्चन इस प्रकार से है। दो संख्याओं का लघुत्तम समापवर्त्य 1920 है तथा महत्तम समापवर्तक 16 है। यदि एक संख्या 128 हो तो दूसरी संख्या होगी। इस क्वेश्चन के लिए ऑप्शंस इस प्रकार से है। ऑप्शन ए है 60, ऑप्शन बी है 120, ऑप्शन सी है 240 और ऑप्शन डी है 336। ओके, तो चलिए क्वेश्चन को पहले समझ लेते हैं कि इसमें क्या दिया हुआ है और क्या पूछा जा रहा है। ठीक है, तो क्वेश्चन में दिया हुआ है कि कोई दो संख्या है जिनका लघुत्तम समापवर्त जो है वह 1920 है तथा उनका महत्तम समापवर्तक 16 है। क्लियर। और कहा जा रहा है कि उन दो संख्याओं में से एक संख्या जो है 128 है, तो हमें दूसरी संख्या ज्ञात करनी होगी। क्लियर है? ओके, तो चलिए इस सवाल को किस प्रकार से सॉल्व करेंगे उसको सीखते हैं और समझते हैं। तो क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है? तो क्वेश्चन में दिया हुआ है लघुत्तम समापवर्त बराबर कितना, 1920। वहीं महत्तम समापवर्तक बराबर कितना दिया है? महत्तम समापवर्तक बराबर दिया हुआ है 16। ठीक है, और पहली संख्या की बात करें, एक संख्या जो दी हुई है उसको हम पहली संख्या मान लेते हैं। ठीक है, तो पहली संख्या बराबर दिया हुआ है 128। ठीक है, हमें दूसरी संख्या जो है वो ज्ञात करना है। ठीक है, वो फाइंड करना है। तो इसलिए कुछ नहीं करेंगे, सिंपल सा एक सूत्र लगाएंगे और उस सूत्र की सहायता से हम क्या करेंगे, इस क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर लेंगे। तो चलिए सूत्र हम लिख लेते हैं। तो यहाँ पे सूत्र इस प्रकार से है, पहली संख्या, ठीक है, पहली संख्या गुने में आपका दूसरी संख्या, ठीक, बराबर में हो जाएगा आपका लघुत्तम समापवर्त और गुना महत्तम समापवर्तक। ठीक है, इस सूत्र में मान रख के हम आसानी से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। तो चलिए मान रख देते हैं। तो क्वेश्चन में पहली संख्या क्या दिया हुआ है, तो पहली संख्या बराबर दिया हुआ है 128 गुना दूसरी संख्या हमको निकालनी है तो ज्ञात नहीं है, तो दूसरी संख्या को हम दूसरी संख्या ही लिख देते हैं, बराबर लासा कितना दिया है या लघुत्तम समापवर्त कितना दिया हुआ है, तो 1920 दिया है। वही महत्तम समापवर्तक कितना दिया है, तो 16 दिया हुआ है। क्लियर इतना। अब क्या करेंगे, ये जो 128 है या पहली संख्या है उसको क्या करेंगे हम, इसको पक्षांतर करेंगे राइट हैंड साइड पे। क्लियर है। तो चलिए पक्षांतर कर देते हैं। तो पक्षांतर करने पर क्या हो जाएगा, पक्षांतर करने पर हमारा हो जाएगा दूसरी संख्या बराबर उन्नीस सौ बीस गुने में सोलह, और ये जो एक सौ अट्ठाईस है पक्षांतर करेंगे तो ये बटे में आ जाएगा, तो एक सौ अट्ठाईस यहाँ पे हम लिख देते हैं। ठीक है, अब चलिए जो संख्या कट रहा है उसको काट देते हैं। तो सोलह जो है दो से आठ बार में जाएगा, दो अट्ठे सोलह, एक सौ अट्ठाईस जो है वो कितने बार में जाएगा, तो दो छः का बारह और दो चौक आठ। फिर से इसको काटते हैं दो से, दो चौक आठ और दो तिया छः और दो दूनी चार, यहाँ पे बत्तीस आ जाएगा। फिर से इसको दो से कैंसिल करेंगे तो दो दूनी चार, ये कितना हो जाएगा, दो सोलह में बत्तीस, यानी सोलह बार में जाएगा। क्लियर है। अब आगे जब इसको सॉल्व करेंगे, काटेंगे तो ये हो जाएगा दो एकम दो, इससे काट देते हैं और दो अट्ठे सोलह। ठीक है, चलिए आगे इसको सॉल्व करते हैं। अब यहाँ पे हम देखते हैं कि दूसरी संख्या बराबर ऊपर बचा हुआ है उन्नीस सौ बीस और नीचे कितना बचा है, तो आठ बचा हुआ है। तो इसको अलग से हम लिख देते हैं। तो दूसरी संख्या बराबर कितना बचाएगा हमने ऊपर में, तो उन्नीस सौ बीस और नीचे में कितना, आठ। ठीक है, अब सिंपल से इसको क्या करेंगे, फिर से भाग दे देते हैं, फिर से काट देते हैं। ठीक है, तो ये दो से अगर इसको काटेंगे तो ये चार बार में जाएगा, दो चौका आठ। ठीक है, इसको अगर काटे तो कितना आएगा यहाँ पे, दो निया अट्ठारह। ठीक है, अब उन्नीस में से अट्ठारह को घटाएंगे कितना बचेगा, एक बचेगा, तो कितना हो जाएगा, दो छः का बारह और दो शून्य में शून्य। ठीक है, फिर से इसको काटेंगे तो दो दूनी चार, ये दो चौक आठ, दो अट्ठे सोलह और दो शून्य में शून्य। अब चार सौ अस्सी बटे में दो को जब हम सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो दो से चलिए इसको काट देते हैं चार सौ अस्सी को, तो दो दूनी चार, ठीक है, दो चौक आठ और दो शून्य में शून्य और ये दो एकम दो। ठीक है, इस तरीके से देखें तो पूरी तरीके से काटने के बाद हमारे पास क्या बचता है, तो दो सौ चालीस बचता है। क्लियर है। तो दूसरी संख्या बराबर क्या आ गया, दूसरी संख्या बराबर हमारा आ गया दो सौ चालीस। क्लियर है, यही हमारे इस क्वेश्चन का आंसर होगा। ओके, तो चलिए देख लेते हैं कि कौन से ऑप्शन में दो सौ चालीस दिया हुआ है। ऑप्शंस को जब हम देखते हैं तो ऑप्शन नंबर सी में दो सौ चालीस दिया हुआ है, यानी कि इस क्वेश्चन के लिए जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, पहली संख्या कितनी दी हुई है क्वेश्चन में, तो दिया हुआ है एक सौ अट्ठाईस। हमने दूसरी संख्या कितनी निकाली, दूसरी संख्या हमने निकाला है दो सौ चालीस। ठीक है, आशा करता हूँ आप लोग को इस प्रकार का क्वेश्चन जो है किस प्रकार से सॉल्व किया जाता है वह बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। इसी प्रकार के इम्पोर्टेंट टॉपिक को लेकर मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।